जगड़ा अमेरिका और इरान के बीच लेकिन मार पड़े इराक को नमस्कार मैं हूँ अविनाश और आप देख रहे हैं ABP Uncut अमेरिका को इरान के ताकतवर इंसान मेजर जनरल कासिम सुलमानी को मारना था तो उसने इराक पर हमला किया इरान को इसका बदला लेना था तो उसने भी इराक में बने तीन अमेरिकी ठीकानों पर हमला किया अमेरिका और इरान दोनों ही देश एक दूसरे के खिलाफ हमले के लिए इराक की सरजमी का इस्तेमाल कर रहे हैं ऐसे में ये जानना जरूरी हो जाता है कि आखिर अमेरिका और इरान के बीच की इस लड़ाई का मैदान इराक क्यों बना हुआ है आज का बिन मांगा ग्यान इसी मुद्दे पर इरान में तेल का भंडार है दुनिया का करिब 10% दी तेल अकेले इरान के पास है अमेरिका जाशा देश हमेशा सही इस तेल पर अपना कबज़ा जमाना चाहता था क्योंकि बिना तेल के कोई भी देश ताकत हासिल नहीं कर सकता था इरान को भी इस बात का बखुबी एहसास था इसलिए इरान के प्रधान मंत्रे रहे मुहंबद मुसद्दिक ने साल 1901 में इरान के तेल के कोऊं का राश्ट्री अकरण कर दिया इसकी वज़ा से इरान के कोऊं से तेल निकाल रहे अमेरिका और बिटेन जैसे देशों को परिशानी होने लगी अमेरिका और बिटेन उस वक्त भी दुनिया के सबसे ताकतवर देशों में से एक थे खुश थे लेकिन एक इरानी आदमी था जो इससे नाराज था नाम था आया तो लाह खमे नहीं लेकिन वो इरान में नहीं था शाह ने उसे देश से बाहर कर दिया था वो कभी तुर्की कभी इराक और कभी पेरिश में सरण लिये हुए पड़ा था 18 साल तक ऐसा ही चलता रहा अमेरिका और बिटेन के सरपरस्ती में साहराजा पहलवई इरान के सरवे सरवा बने रहे 1971 में साहराजा पहलवी ने इरान के एतिहासिक साहर परसे पोलिस में एक पार्टी दी इस पार्टी में यूगोसलाविया का राश्रपती टीटो, मोनाको का प्रिंस रेनियर और प्रिंसेज ग्रेस, अमेरिका का उपराश्रपती सिफ्रो अगनेयू और सोवियत संके स्टेट्समें निकोलोई पोर्गनी शामिल हुए थे और तब 18 साल से चुप बैठे आया तो लाख हमें नहीं ने इस पार्टी के खिलाफ मोर्चा खोल दिया इसे सैतानों की पार्टी करार दिया और सीधे तोरप साहराजा पहलवी के खिलाफ मोर्चे बंदी की शुरुवात कर दी पहले सही साहराजा पहलवी से नाराज इरानियों को नया नेता मिल गया था जो विदेश में बैठकर उनका नेत्रित्व करने लगा नतीजा ये हुआ कि इरान में साहराजा पहलवी के खिलाफ धरना प्रदर्शन शुरू हो गया अमेरिका और बिटेन के खिलाफ इरानी लोगों की नाराजगी खुल कर सामने आ गई महीनों तक इरान में आम लोगों ने आंदोलन किये इसका नतीजा ये हुआ कि 16 जनवरी 1989 को इरान के मुखिया साहराजा पहलवी को देश छोड़ कर भागना पड़ गया एक फरवरी 1989 को इरान के सरवच धार्मिक नेता के तोर पर देश वापस लोटे जिनके स्वागत के लिए तेहरान की सड़कों पर 50 लाग से भी जादा लोग इकठा हो गए हयात अल्लाहकमे नहीं ने लोटने के बाद इरान में जन्मत संग्रह कराया और फिर इरान को एक इसलामिक राष्ट घोसित कर दिया इस करांती के वज़े से अमेरिका और ब्रिटेन का इरान में रहना और तेल के कुऊंँ से तेल निकालना मुश्किल हो गया इस दोरान शाह को कैंसर हो गया था जिसके इलाज के लिए वो अक्टूबर 1989 में अमेरिका के न्यूँयार्क चल लिया थे और जब इरान के लोगों को इसका पता चला तो नवंबर महिने में एक दिन वो तेहरान के अमेरिकी दूतावास में घुस आये और 52 अमेरिकियों को बंधक बना लिया तब अमेरिका के राश्पती थे जिमी कार्टर इरानी लोगों के मांग थे कि साह को उन्हें सौंप दिया जाए वहीं अमेरिका ने इरान पर कई बड़े आर्थिक प्रतिबं लगा दिये राश्पती जिमी कार्टर ने अमेरिकियों को छुडाने के लिए मिलिटरी एक्षन भी किया लेकिन इरान के लोगों ने उसे नाकाम कर दिया नतीजा ये हुआ कि 52 अमेरिकी करीब 14 महीनों तक तेहरान के दूतावास में बंधक बने रहे जब अमेरिका में सत्ता परिवर्तन हुआ और जिमी कार्टर की जगा पर रोनाल्ड रीगन अमेरिका के राश्पती बने तो इरान के साथ नए सिरे से बात शुरू हुई आर्थिक प्रतिबंध हटा लिये गए और फिर इरान ने भी बंधकों को रिहा कर दिया इस बीच साराजा पहलुई के भी मिसर में मौत हो गई थी लेकिन फिर कभी इरान और अमेरिका के संबंध सामान्य नहीं हुए और फिर इरान में हुई इराक की एंट्री इरान और अमेरिका के बीच लड़ाई खत्म हुई तो इरान के सामने नया संकट आ गया इस संकट का नाम था सद्दाम हुसेन जब अमेरिका और इरान आपस में लड़ रहे थे इरान के पडोसी देश इराक में नया राश्टपते चुना गया था जिसका नाम था सद्दाम हुसेन उमान की खाड़ी या यह कहे कि पर्सियन गल्फ में इरान का दबदबा हुआ करता था सद्दाम हुसेन इरान के इस दबदबे को खत्म करना चाहता था इसके अलावा उसे डर था कि इरानी करांती के बाद मजबूत हुआ इरान इराक पर कहीं हमला न कर दे सद्दाम के इसी डरने लड़ाई छेड़ दी उसने इरान पर हमला कर दिया तारीख थी 22 सितंबर 1980 लेकिन वो कहावत है न कि दुश्मन का दुश्मन दोस्त हुआ करता है इसलिए इस हमले में इराक की मदद की अमेरिका ने जो इरान पर फिर से काबिज होना चाहता था नतीजा ये हुआ कि इरान और इराक के बीच लड़ाई शुरू हो गई जिसमें अमेरिका जैसा ताकतवर देश इराक के पीछे खड़ा था और जब अमेरिका इराक के साथ खड़ा था तो ब्रिटेन, सोवियत यूनियन, फ्रांस और अधिकांस अरब देश इराक के साथ खड़े हो गए इरान लगबग अकेला पड़ गया फिर भी वो मजबूती से डटा रहा लड़ाई में इरान इराक तो लड़ी रहे थे साथी दोनों देशों के कुछ संगठ हन जो अपने अपने देश की सरकारों से खफा थे दुस्मन देश के साथ आ गए थे इरान में इरानी सरकार के वीरोधी इराक के साथ तो इराक में सद्दाम हुसेन के वीरोधी गुड इरान के साथ थे लडाई के दवरान दोनों में से कोई भी देश पीछे हटने को तयार नहीं था इराक ने इरान पर घातक हत्यारों का इस्तेमाल किया इरान ने भी इराक पर लगतार मिसाईले दागी करीब आठ साल तक चली इस लडाई में दोनों देशों के करीब पांच लाग सैनिक मारे गये, चार लाग सैनिक घावयल हुए और सत्तर हजार सैनिक बंदी बनाये गये इस लडाई में दोनों देशों के आम नागरिक भी मारी गये थे 20 अगस्ट 1988 को इरान संयुक्तरासंग के समझोते को मानने को तयार हो गया और फिर लडाई खत्म हो गए लेकिन इराक के मोह खून लग चुका था इराक और इरान की लडाई में कुवैत ने इराक को आर्थिक मदद की थी पैसे उधार दिये थे, लडाई खत्म होई तो इराक को वो पैसे कुवैत को देने थे लेकिन इराक के पास पैसे ही नहीं बचे थे 1988 में इराक के पेट्रोलियम मंत्री ने देश के तेल का उत्पादन घटाने का फैसला किया मकसद ये था कि तेल की कमी होगी तो अंतराश्ट्रिय बाजार में तेल के दाम बढ़ जाएंगे जिससे इराक के पास पैसे आएंगे लेकिन इस बीच कुवेट ने अपने तेल का उत्पादन बढ़ा दिया था जिसकी वज़ा से तेल के दाम अंतराश्ट्री बाजार में नहीं बढ़े और इराक की आर्थी क्रिस्थिती और भी खराब हो गई इसी दोरान इराक ने कुवेट पर इराक के इंटरेशनल बौर्डर से तेल चुराने का उरूप लगाया कुवेट ने इससे इंकार किया और फिर इराक ने कुवेट पर हमला कर दिया तारीख थी 2 अगस्त 1990 कुवेट इसके लिए तयार नहीं था नतीजा ये हुआ कि इराक ने कुवेट पर कबजा कर लिया सद्दाम हुसेन ने अल्ला हुसेन अली को कुवेट का प्रधानमंत्री घोशित करार दिया यही वो दोर था जब भारत को कुवेट में फसे एक लाग दस जार भारतियों को एरलिफ्ट कर सुरक्षित निकालना पड़ा था इराक के इस हरकत ने दुनिया के तमाम देशों को इराक के खिलाफ खड़ा कर दिया भारत और फ्रांस जैसे इराक के दोस्त रह देश भी इराक के खिलाफ खड़े हो गए संयुक्त रासंग ने इराग के खिलाफ प्रस्ताव पास किया कुवैत को इराग से छुटकारा दिलवाने का प्लान बना और फिर दुनिया के 35 देशों ने मिलकर इराग के खिलाफ युद्ध का एलान कर दिया 2 अगस्त 1990 को शुरू हुई ये लडाई 27 जनवरी 1991 तक चली जिसे पहला खाड़ी युद्ध कहा गया 27 फरवरी को अमेरिकी राष्टपती जार्द H.W. बुश ने कुवैत को आजाद भूशित कर दिया 15 मार्च 1991 को सेख जाबिर अहमद अलसबाह को कुवैत का शाशक नियुक्त किया गया इस पूरी लडाई की कीमा ताकी गई थी करीब 100 बिलियन डॉलर आज के रुपए के हिसाब से करीब 17,446 करोड रुपए इस पूरी लडाई के दौरान अमेरिका ने सौधी अरब को अपना बेस बना रखा था और वहीं से वो कुवैत में घुसे इराकी सैनिकों पर हमला कर रहा था ये दुनिया के पहली ऐसी लडाई थी जिसे टीवी पर दिखाये गया था अब कुवैत इराक से आजाग था कुवैत के पास अपनी सरकार थी अमेरिका और उसके साथ ही देश खाड़ी युद्ध जीत चुके थे अमेरिका में जाज डाबलो बुश की जगाए पर बिल क्लिंटन राश्च्पती बन चुके थे जो न 1993 में खाड़ी युद्ध की जीत दर्ज करने के लिए अमेरिका के पूर्व राश्च्पते जोज एजड़ डबलो बुश कुवैत पहुंचे उनकी यात्रा 14 से 16 अपरेल 1993 तक की थी इस बीच कुवैत की सेना ने 13 अपरेल को कुछ लोगों को RDX के साथ गिरफतार कर लिया ये लोग जोज एजड़ डबलो बुश की हत्या में करना चाहते थे इसके पीछे इराक का हाथ बताया गया इससे अमेरिकी राश्पते बिल क्लिंटन नाराज हो गए उन्होंने 26 सताइस जुन 1993 की राद को इराक की राजधानी बगदाद पर मिसाईल दाग दिये मकसद था इराक को चेतावनी देना कि आगे वो ऐसा ना करें फिर तीन साल तक शांती बनी रही इसके बाद इराकी सेना ने 31 अगस्त 1996 को इराकी कुर्दिस्तान के इर्बिल में मुसाईलों से हमला कर दिया इराकी कुर्दिस्तान एक सोतन जगा थी अमेरिका को लगा था कि हमले के जरिये इराक कुर्द लोगों को मारना चाहता है जो अमेरिका के दोस्त रहे है 3 सितंबर 1996 को अमेरिकी नेवी और अमेरिकी एर फोर्स ने दक्षडी इराक के एर बेस पर हमला कर दिया इराक में शासन सद्दाम हुसाइन का था जो बार-बार कहीं न कहीं हमला कर देता था वो भस्मा सुर बन गया था जिसे अमेरिका ने ही इरान के खिलाफ इस्तमाल करने के लिए मजबूत किया था लेकिन अब वो अमेरिका के लिए खत्रा बन गया था इससे निबढने के लिए अमेरिका ने इराक में सद्दाम के खड़े हो रहे संगटनों को आर्थिक मदद देने का फैसला किया जिससे इराक में एक लोकतांत्रिक सरकार का गठन किया जा सके अमेरिका को इराक में घातक हतियारों के भी होने का अंदेशा था लिहाजा अमेरिका ने अपने साथी देस ब्रिटेन के साथ मिलकर एक बार फिर से इराक के कुछ ठिकानों पर मिसाइल से हमला किया 16 से 19 दिसंबर 1998 तक चले इस हमले में इराक के 97 ठीकायने तबाह हो गए अमेरिका ने दावा किया कि उसने इराक से घातक खत्यार खत्म करने के लिए हमला किया था जिसमें सफलता मिली है लेकिन इस अमेरिकी हमले ने रूस, फ्रांस और चीन को नाराज कर दिया ये तीनों देश संजुकतरा सुरक्षा परिस्ट के सदस्य है उन्होंने इराक पर लगे प्रतिबन हटाने की वकालत की लेकिन 2003 आते आते सब बदल गया अमेरिका में अब बिल क्लिंटन नहीं जॉज डवलो बुश राश्ट पटी थे उन्होंने एक बार फिर से कहा कि इराक के पास रासायनी खत्यार हैं जिनसे दुनिया को खत्रा है अमेरिका की अगवाई में ब्रिटेन, अस्टेलिया और पॉलेंड की सेनाई इराक में घुज गई 19 मार्च 2003 से सुरू हुई ये जंग 1 माई 2003 को खत्म हुई अप्रेल की शुरुआत तक अमेरिकी सेनाओं ने इराक पर कबजा कर लिया सद्दाम हुसायन भाग गया जुलाई 2003 में सद्दाम के बेटे उदय कासे और उसकी 14 साल की पोती मुस्तफा अमेरिकी सेनिकों के साथ होई मुठभेड में मार दिये गये 13 दिसंबर 2003 को सद्दाम हुसायन भी पकड़ा गया और फिर उसे 30 दिसंबर 2006 को फासी दे दी गई इराक में अब सद्दाम हुसायन का खात्मा हो चुका था लेकिन अमेरिकी सेनिक अब भी इराक में मौझूद थे लेकिन इस बीच ISIS ने इराक और सीरिया में सिरूठाना शुरू कर दिया था यह एक आतंकी संगठन था जिसका मकसद इसलामिक इराक और सीरिया बनाना था अमेरिका को अब नया मकसद मिल गया था अब उसे ISIS का सफाया करना था जिसके लिए वो इराक में रुका रहा धीरे धीरे करके अमेरिका ने इराक में अपनी सेनाय हटाई लेकिन उसने बगदाद में अपना नया दूतावास बनाय रखा है जो वेटिकन सिटी जैसे देश जितना बड़ा है इसके पास अपनी सेना ह अपना गोला बारूद है अपनी रसद है और अपना हथियार है इसके अलावा अमेरिकाना इराक में और भी कई ठीकाने बना रखे हैं वहीं पहले सद्दाम हुसेन और फिर अमेरिका के हमले में तबाह हुए इराक की मदद के लिए इरान ने भी पुराने दुस्मनी भूल कर उस पर नए प्रतिबन लगाए तो इराक ने कहा कि वो अमेरिका से बात करेगा इतना ही नहीं जब पिछले साल अप्रेल 2019 में अमेरिका ने इरान के इसलामिक रिवोलिशनरी गार्ड कॉर्प्स को आतंकवादी संगठन घोसित कर दिया तब इराक के राष्टपती आदिल अब्दुल महदी ने कहा था कि वो सम्मंधित पक्षों से बात करेंगे लेकिन बात नहीं बनी और फिर अमेरिका ने ड्रोन से हमला करके इसलामिक अमेरिकानों पर इरान हमला कर रहा है और इरानी ठीकानों पर अमेरिका हमला कर रहा है लेकिन दोनों ही देश एक दूसरे के घर में घुशकर हमला करने से बच रहे हैं अमेरिका इरान और इराक की दोस्ती और दुश्मनी का ये इतिहास आपको कैसा लगा हमें जरूर बता आप देख रहे थे ABP Uncut, शुक्रिया